ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल भक्ति ज्ञान में। दोस्तों आइए सुनते हैं अग्नि पुराण की कथा, जिसमें हम अग्नि पुराण के तैतालीसवें अध्याय की कथा का श्रवण करेंगे, जिसमें हम वर्णन करेंगे मंदिर के देवता की स्थापना और भूत शांति आदि का कथन। हयग्रीव जी कहते हैं, ब्राह्मण, अब मैं मंदिर में स्थापित करने योग्य देवताओं का वर्णन करूंगा, आप सुने। पंचायतन मंदिर में जो बीच का प्रधान मंदिर हो उसमें भगवान वासुदेव को स्थापित करें। शेष चार मंदिरों में से अग्नि कोण वाले मंदिर में भगवान वामन की, नृत्य कोण में नरसिंह की, वायव्य कोण में हयग्रीव की और ईशान कोण में बारह भगवान की स्थापना करें। अथवा यदि बीच में भगवान नारायण की स्थापना करें तो अग्नि कोण में दुर्गा की, नैऋत्य कोण में सूर्य की, वायव्य कोण में ब्रह्मा की और ईशान कोण में लिंग में शिव की स्थापना करें। अथवा ईशान में रुद्र रूप की स्थापना करें। अथवा एक एक आठ दिशाओं में और एक बीच में, इस प्रकार कुल नौ मंदिर बनवावे। उनमें से बीच में वासुदेव की स्थापना करे और पूर्व आदि दिशाओं में परशुराम, राम आदि मुख्य मुख्य नौ अवतारों की तथा इंद्र आदि लोकपालों की स्थापना करनी चाहिए। अथवा कुल नौ धामों में पांच मंदिर मुख्य बनवावे। इनके मध्य में भगवान पुरुषोत्तम की स्थापना करें। पूर्व दिशा में लक्ष्मी और कुबेर की, दक्षिण में मातृकागण, स्कंद, गणेश और शिव की, पश्चिम में सूर्य आदि नौ ग्रहों की तथा उत्तर में मत्स्य आदि दस अवतारों की स्थापना करें। इसी प्रकार अग्नि कोण में चंडी की, नृत्य कोण में अंबिका की, वायव्य कोण में सरस्वती की और ईशान कोण में लक्ष्मी जी की स्थापना करनी चाहिए। मध्य भाग में वासुदेव अथवा नारायण की स्थापना करें। अथवा तेरह कमरों वाले देवालय के मध्य भाग में विश्व रूप भगवान विष्णु की स्थापना करें। पूर्व आदि दिशाओं में केशव आदि द्वादश विग्रहों को स्थापित करें तथा इनसे अतिरिक्त ग्रहों में साक्षात ये श्रीहरि ही विराजमान होते हैं। भगवान की प्रतिमा मिट्टी, लकड़ी, लोहा, रत्न, चंदन, पत्थर और फूल, इन सात वस्तुओं की बनी हुई सात प्रकार की मानी जाती है। फूल, मिट्टी तथा चंदन की बनी हुई प्रतिमाएं बनाने के बाद तुरंत पूजी जाती हैं, अधिक काल के लिए नहीं होती। पूजन करने पर ये समस्त कामनाओं को पूर्ण करती हैं। अब मैं शैलमयी प्रतिमा का वर्णन करता हूँ, जहाँ प्रतिमा बनाने में शिला पत्थर का उपयोग किया जाता है। उत्तम तो यह है कि किसी पर्वत का पत्थर लाकर प्रतिमा बनवावे। पर्वतों के अभाव में जमीन से निकले हुए पत्थर का उपयोग करें।
ब्राह्मण आदि चारों वर्ण वालों के लिए क्रमशः सफेद, लाल, पीला और काला पत्थर उत्तम माना गया है। यदि ब्राह्मण आदि वर्ण वालों को उनके वर्ण के अनुकूल उत्तम शिला न मिले तो उसमें आवश्यक वर्ण की कमी की पूर्ति करने के लिए नरसिंह मंत्र से हवन करना चाहिए। यदि शिला में सफेद रेखा हो तो वह बहुत ही उत्तम है। अगर काली रेखा हो तो वह नरसिंह मंत्र से हवन करने पर उत्तम होती है। यदि शिला से कांसे के बने हुए घंटे की सी आवाज निकलती हो और काटने पर उससे चिंगारियां निकलती हों तो वह पुल्लिंग है, ऐसा समझना चाहिए। यदि उपर्युक्त चिन्ह उसमें कम दिखाई दें तो उसे स्त्रीलिंग समझना चाहिए और पुल्लिंग स्त्रीलिंग बोधक कोई रूप न होने पर उसे नपुंसक मानना चाहिए। तथा जिस शिला में कोई मंडल का चिन्ह दिखाई दे उसे सगर्भा समझकर त्याग देना चाहिए। प्रतिमा बनाने के लिए वन में जाकर वन याग आरंभ करना चाहिए। वहां कुंड खोदकर और उसे लीपकर मंडप में भगवान विष्णु का पूजन करना चाहिए तथा उन्हें बलि समर्पण कर कर्म में उपयोगी टंक आदि शास्त्रों की भी पूजा करनी चाहिए। फिर हवन करने के पश्चात अग्नि के चावल के जल से अस्त्र मंत्र अस्त्राय फट के उच्चारण पूर्वक उस शिला को सींचना चाहिए। नरसिंह मंत्र से उसकी रक्षा करके मूल मंत्र ओम नमो नारायणाय से पूजन करें। फिर अपूर्ण आहुति होम करके आचार भूतों के लिए बलि समर्पण करें। वहां जो भी अव्यक्त रूप से रहने वाले जंतु या तो धान, राक्षस, गुहक और सिद्ध आदि हों अथवा और भी जो हों, उन सब का पूजन करके इस प्रकार क्षमा प्रार्थना करनी चाहिए। भगवान केशव की आज्ञा से प्रतिमा के लिए हम लोगों की यह यात्रा हुई है। भगवान विष्णु के लिए जो कार्य हो वह आप लोगों का भी कार्य है। अतः हमारे दिए हुए इस बलिदान से आप लोग सर्वथा तृप्त हों और शीघ्र ही यह स्थान छोड़कर कुशल पूर्वक अन्यंत्र चले जाएं। इस प्रकार सावधान करने पर वे जीव बड़े प्रसन्न होते हैं और सुखपूर्वक उस स्थान को छोड़कर अन्यंत्र चले जाते हैं। इसके बाद कारीगरों के साथ यज्ञ का चरु भक्षण करके रात में सोते समय स्वप्न मंत्र का जप करें। जो समस्त प्राणियों के निवास स्थान हैं, व्यापक हैं, सबको उत्पन्न करने वाले हैं, स्वयं विश्व रूप हैं और संपूर्ण विश्व जिनका स्वरूप है, उन स्वप्न के अधिपति भगवान श्री हरि को नमस्कार है। देव देवेश्वर, मैं आपके निकट सो रहा हूँ। मेरे मन में जिन कार्यों का संकल्प है उन सब के संबंध में मुझसे कुछ कहिए। ओम ओम हूँ फट विष्णवे स्वाहा। इस प्रकार मंत्र जप करके सो जाने पर यदि अच्छा स्वप्न हो तो सब शुभ होता है और यदि बुरा स्वप्न हुआ तो नरसिंह मंत्र से हवन करने पर शुभ होता है।
सवेरे उठकर अस्त्र मंत्र से शिला पर अर्घ दें, फिर अस्त्र की भी पूजा करें। कुदाल, फावड़े, टंक और शस्त्र आदि के मुख पर मधु और घी लगाकर पूजन करना चाहिए। अपने आप का विष्णु रूप से चिंतन करें। कारीगरों को विश्वकर्मा माने और शस्त्र के भी विष्णु रूप होने की ही भावना करें। फिर शस्त्र कारीगरों को दे और उसका मुख पृष्ठ आदि उसे दिखा दें। कारीगर अपनी इंद्रियों को वश में रखे और हाथ में टंक लेकर उससे उस शिला को चौकोर बनावे। फिर पिंडी बनाने के लिए उसे कुछ छोटी करें। इसके बाद शिला को वस्त्र में लपेटकर रथ पर रखे और शिल्पशाला में लाकर पुनः उस शिला का पूजन करें। इसके बाद कारीगर प्रतिमा बनावे। बोलो अग्नि पुराण की जय, बोलो विष्णु भगवान की जय।